दोस्तों इस वीडियोर में हमने वजन बढ़ाने के नुस्खे के बारे में जानकारी दी है एवब मोटा पा बढ़ाने के लिए आयूरवेदे कुप 4 के बारे में बताया है ज्यादा कैलोरी का सेवन करे वजन बढ़ाने के लिए जो सबसे महत्वपून टिप है वो यही है कि आप भोजन में ज्यादा से ज्यादा कैलोरी का सेवन करे अपना वजन बढ़ाने या शरीर को मोटा करने के लिए आपको चाहिए कि आपका शरीर जितनी कैलोरी रोजाना खपत कर पाता है उससे ज्यादा कैलोरी का आप सेवन करें। आप अपना वजन जल्दी और तेजी के साथ मोटा पा बढ़ाना चाहते हैं तो आपको चाहिए कि आप ज्यादा से ज्यादा खाना खाए ध्यान रखे वजन बढ़ाते समय एक बार में ज्यादा खाने का प्रयास न करें। तेजी से मोटा होना है तो खाईए आप अपना वजन बढ़ाना चाहते हैं और मोटा होने के उपाय, मोटा होने के नुस्खे और मोटा होने के तरीके ढूंड रहे हैं तो आप सबसे पहले अपना डाइट प्लान बढ़ले। किसी भी व्यक्ति के मोटा पे और वजन को बढ़ाने में आहार की मित्वपून भूमिका होती है, वसा और काबो हाईदृत से भरे आहारों का सेवन कर अपना वजन बढ़ा सकते हैं। साबुत अनाज आप तेजी से वजन बढ़ाना या मोटा पा बढ़ाना चाहते हैं तो साबुत अनाज का सेवन कीजिए। अन्डा खाने से आपकी मास पेशया और हड्या मजबुत होंगी। टेजी से वजन बढ़ाने के लिए अन्डे का सेवन आप प्रेकफास्ट में दुद और जिसके साथ कर सकते हैं। इसके अलावा आप अन्डे का सेवन सेंट्विच और बर्गर के साथ करिए। इससे वजन आसानी से बढ़ेगा। दुद वर डेरी उतपाद। दुद का सेवन कई सधियों से वजन और मानस्पेशियों को बढ़ाने के लिए किया जाता रहा है। दुद में वे सभी पोशिक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे वजन यानी के मोटा होने के लिए आवश्यक है। दुद्ध और डेरी उत्पादों में कैलोरी की मात्रा ज्यादा होती है। सुबह के भोजन और रात्री के भोजन के साथ मिल्क शेक, मला, युक्त, दुद्ध और चोकलिट का प्रयोग करने से शरीर को अतिरिक्त मात्रा में कैलोरी, वसा और पोशक पत्व मिलते हैं जिसके फिलसा रूप तेजी से आपका वजन बढ़ने लगता है। सुबह के भोजन और रात्री के भोजन के बाद आप चाहे तो दही और आइस्क्रीम का भी सेवन कर सकते हैं। सुबह करने के लिए आपको कहीं बाहर जाने की भी आवशक्ता नहीं है, आप अपने घर में ही व्यायाम करके अपना वजन आसानी से बढ़ा सकते हैं। वजन या किसी फैंसी मशीन की आवशक्ता नहीं होती है, इस व्यायाम की सहायता से आप आसानी से आप अपने शरीर के उपरी हिस्से पर वजन को बढ़ा सकते हैं। स्कौट, स्कौट्स वजन बढ़ाने के लिए एक बहुत ही अच्छी एकसरसाइज हैं। इस एकसरसाइज के माध्यम से आप अपने पेरों के हिस्सों में वजन को बढ़ा सकते हैं। एक दिन में कम से कम दो बार स्कौट के 20 सेट पूरा करें। बैंच प्रेस, बैंच प्रेस एकसरसाइज कंधों और ग्रिजों की तुलना में आंतरिक और ठाती के बाहरी क्षेत्रों के आसपास अधिक वजन बढ़ाने में मदद करती है। चाती के आसपास के हिस्सों में वजन और मान स्पेशियों को बढ़ाने के लिए ये बहुत ही कारगर एक सरसाइज है। वजन बढ़ाने के लिए 10 के 2 सेट कम से कम जरूर करें। योग करें। योग भी एक तरह की कसरत ही है। योग ऐसी अविश्वजनिय कसरत है कि इसमें लगभग सभी स्वास्थिसंबंधी समस्याओं का समाधान है। इसलिए दोस्तों अगर आप मोटा होने के नुस्खे, मोटा होने के उपाई या मोटा होने के तरीके खोज रहे हैं तो इस स्थेती में योग आपके लिए रामबान उपाई साबित हो सकता है। अगर आपका दुबलापन भुख की कमी, तनाव, स्ट्रेस, खराब, चयब, चयत्व, मेटाबोलिजम या पाचन जैसी समस्याओं के कारण है तो आप योग द्वारा अपनी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। योग आपके वजन को स्थिर करता है, फिर शरीर में ऑक्सिजन वर रक्त के संचालन की गती को बढ़ा देता है, जिसके फलसव रूपा आपकी मान स्पेशियों को मजबूती मिलती है और आपका वजन बढ़ने लगता है। भुजंग आसन योग को कोब्रा पोस में नाम से भी जाना जाता है। यह योग आसन हमारे पाच्टन तंत्र पर कार्य करता है, जिससे भुख में सुधार और चयप चैन नियंत्रित होने लगता है। इस योग आसन में जब हम अपने साइम को स्ट्रेच करते हैं तो हमारी अईश्वास प्रनाली भी मिसधार होता है। वजरासन योग वजरासन्योग असान को अंग्रेजी में डायमंड पोस भंडबोल्ट पोस भंडबोल्ट पोस के नाम से भी जाना जाता है। यह आसन के वल एक मातर ऐसा आसन है, जो भोजन के तुरंट बाद अभियास किया ज यह मनुश्य के शरीर के पाच्छन तंत्र पर सीधे असर करता है और चयब चय को सुचारू रखने में मदद करता है वजन बढ़ाने के साथ साथ यह आसन मन को शांत करता है अधिक वजन उठाए अभी तक आपने जितनी भी कैलोरी अपने आहार के द्वारा ग्रहन की है वो आपका भद्दा मोटा पान दिखने लगे और आपके शरीर की मान स्पेशियों की ताफ पढ़े उसके लिए अवश्यक है कि आप वजन उठाए वजन उठाने के लिए आप जिम जा सकते हैं जिम में आप ज्यादा से ज्यादा वजन उठाने की कोशिश करे और समाई के तनाव कई बीमारियों की जड़ है क्योंकि जब कोई व्यक्ति तनाव में रहता है तब वह अपने शरीर पर ध्यान नहीं दे पाता जिसके कारण उस व्यक्ति को कई बीमारियां घेर लेती हैं ये बात आपी जान ले कि जब तक आप तनाव से दुर और खुश नहीं किसी भी व्यक्ति के जीवन में जिस प्रकार भोजन और पानी आवश्यक है ठीक उसी प्रकार भरपर नीज लेना भी हमारे लिए बहुत ही आवश्यक है। फिटो फाट कैप्सूल्स की अधिग जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट आयुश्यरेमेडीज.न पर जाएं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़े और हमारी आने वाली नई विडियो को सबसे पहले देखने के लिए यूट्यूब के बेला इकन को प्रेस करें